आज हम लोग बात करने वाल हैं B.A. Part 1 History Owners का Paper 1 Paper 1 का ये Chapter 6 है और Chapter 6 का ये भाग 7 है इससे पहले बाले भाग में हम लोग बहुत दर्म के बारे हम पढ़े थे है बहुत दर्म के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे और बहुत दर्म के बारे में हम लोगों से वह रास्ते बता है जिससे अपने जीवन को एक अच्छा जीवन बनाया जा सकता है इन सब के बारे में पुरे डिटेल में बात करेंगे तो चली हम लोग सुरू करते हैं महात्ना बुद्ध को ग्यान प्राप्त होने के बाद सबसे पहले तो वह सारनाथ में गए थे जगहों पर अलग अलग के उसमें महाजन पद उत्पन हो गया ध्यान रखिएगा और अलग-अलग महाजन पदों में वो जा जा कर लोगों को समझाते थे उनके जीवन कैसा अच्छा हो ये बाते बताते थे और धीरे-धीरे उनका नाम का प्रसार होने लगा कि यह बेगती और उस समय के जो राजधानी थी मगद महाजनपद ती कहा ती राजगीरी तो यह तो यह कहां पर पहुंचे मगद में लोगों की समस्याओं का समधान करते हुए पहुंचे राजगीरी में और उस समय राजा जो था तो 20 सार सा ध्यान रखिए उस समय राजा कौन था हर्यक वंस का राजा 20 सार जिसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे कि यहां पर मैप से थोड़ा सा समाज लेजिए कि यह आखिर यह कैसे यह पहुंचे देखिए यह चार उत्रफ गुम गुम कर अपना जो धर्म का है वो परचार कर रहे थे धर्म का मुखर देखिए इनका उद्येश से क्या था कि लोगों का जीवन अच्छा हो धर्म कर तो इनका परचार ऐसे ही हो जा रहा था जब लोग इनकी इनके बातों से जीवन के समस्या का समधान हो रहा था इनकी बात बहुत अच्छे लग रहे थे लोगों को यह सच बोल रहा है जीवन के बारे में ऐसा ही होता है जितने भी समाज सुधारक और विचारक महान लोग आए जीवन के बारे में जो कुछ भी लिखते हैं वह बात का लिखते हैं जीवन के सारी की हो को मैंने पता हुटा हैं एंसान कृ हिंता पता नहीं होता है यह मोगत महा जनपद में मा जनपद और राजगीविशाम भ१ा फजो राज कुछ राजह कोन थे ग९ह की भी ना इस्वाधा सथ में बहुत कुछ किया साथ में बहुत कुछ इनको दान में भी दिया किनको महत्मा बुद्ध को और महत्मा बुद्ध इसी कारण ना देखिए बहुत धर्म का परचार परचार कैसे हुआ बड़े जो सासक्त उनका संरक्षण मिल गया किसी भी धर्म का परचार हो गया या कुछ भी हो गया ओ इ कोई भी brand बनता है इसे- परेस्टार करवानात यो ठीक करो जाता है, वैसे जो famous celebrity हो तो लोग सुझतें का अगर ये यूज कर रहा है और ये ये product अच्छा है हमको भी क्या करना चाहिए यूज ACLU करते थे यहां पर हूए यहां पर भी तो यहां पर ऐसा बात नहीं था उस समय लोगों को क्या करना पड़ता है गाओं गाओं में जाकर और जो बाते इस गाओं में मालेजे जिनकी समस्या हुआ समय परना पड़ेखाओं में अलग अलग भ्रमड करने लगए और पाइदा नहीं आपकरे बड़ा क difficulty अख्यक्या है अच्छा राता उसमें नहीं यह सब था और जितने नजीक अभी गाओं बसे हुए नुसरा मैं इसमें ंतरने नहीं त्यक्ति यहां पर प्रमन की अगला दिन किसी नहीं इतना दूर दुर गाओं वता था कि बीच में कहीं गाओं भीना ही मिलता था आ से जंगलों यह रहाना पर द्धान रखेएगा तब यह कहां पर पहुंचे स्रवस्ति में घटना होई देखे द्धान समझेएगा यह स्रवस्ति कहां पर पहुंचे स्रवस्ति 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 में पहुंचे अब दिए स्रवस्ति में इनके साथ घटना क्या हुआ घटना यह हुआ कि यहां पर एक डाकू रात था जिसका नाम था अंगुली माल डाकू आप लोगों ने नाम भी सुनाहोंगा और कहानियां भी पढ़ होंगी पिछले वाले क्लासों में 768 ऐसा आड gwemaat 7 hånd और वहीं क्लास में आया कहानि अंगुली माल माल डाकू अ कहानी पड़ा होगा आम समझ्याओं को समधान करते दें तो क्या हूयए यह पहुंचे वहाँपर सरावस्ती में नोगों हुआ है कि महराज रात को तर हम लुदाहिएगा। नोब करते हैं विज्माक हुल पूच्छा कि अम्चेन को एत लेव। कि इतन ही इदगा तृट करते थे लोग जयान रखेगा बहुत ज़्याद इद करते थे आपको पता भी होगा 2000 को बहुत ज़्याद घ्याद माना जाता था जो हम न इतना इतना वह अभी वह invented को मानते हैं ना मातना बूद को इतना मानते हैं जो और वी संत बहुत सारे संत हुए हैं उनको बहुत ज़्यों को बहुत ज़्यों को बहुत ज़्यों को मानते हैं तो क्योंकि उनके पास घ्यान होता है इसलिए उनकी इजद देते हैं उनकी इजद के हम उनको पास घ्यान होत नहां रहता है बताइए हम जाभात यह और बताइए एक अकेला संत जो हिंसा के खिलाब थे हो यह यह संत is तो लोग समझ रहे थे कि बताई एक अकेला संत यह बोल रहे हैं कि हिंसा भी नहीं करना है और सामने वाला जो अंगली मट डाकू अगर इनको मिल गया तो बीना हिंसा किये हुए माने गाही नहीं और यह इधर से कुछ करेंगे ही नहीं मतलब इनका अगर यह गय तो इनको बहुत ज़्यदा नुकसान पहुंचा देगा तो लोगों ने समझाए कि आप मत जाहिए उसके पास लोग बताए कि देखिए वहां पर यह सह से रहता है जंगल का नाम बता है कि हम यहां पर रहता है लोगों ने कह समझाएक देखिए महराज मत जाहिए वह बहुत बाड़ा डाकु है ऊथ पहले बात किसी को पाचान्ता नहीं है किसी को भी नहीं पाचान्ती यह कोई ठीक है कोई दिकत नहीं है हम जायंगे यह कहां पर पहुंच गया उसी के पास में जहां पर वो रहता था आइ यह रात को पहुंचे थे जब कोई इंसान हमारे तरफ आ रहा है तो बड़ा उसको जीब लगा हमसे इसे अड़ा है यह कौन है जो हमारे तरफ ही आरहा है जब यह उसके पास पहुँचे है तो बोले तुम ही उगली माला कुग हो तो उसे कहा जांग हमको किसी से कही नहीं लगता है जर्थ हिंदर से रहा है इसमने सामने ख़ा हुआ है और यह झेख रहा है विदेखको हम की सामने सामनों की और लुटुने पराऊ है, हमको कर रहते हैं मातना बुद्य ने कहा कि देखो तुम कभ निकलते हो रात को निकलते हो और दीन में कभी निकलते नहीं हो और भीड़वाले इलाके में तुम जाते नहीं हो तो डर किसको लग रहा है डर तुम्हें लग रहा है क्योंकि तुम दीन में नहीं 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 जाते हो हमको किसी से डर नहीं देखो रात को तुमारे पेस आएएंद बीन भाड़वाली इलाखे में घुमते हैं, दिन में घुमते हैं, जी अर सब्सक्राइब हमको किसी से डर नहीं, डर किसको है, तुमको है ऐसे करके दो- तीन- चार घफण तक खुब समझाई उसको।। बहुत ज़्यादा समझाय को समझात। किया बहुत कुछ किया। लगबग चार घफण तक बहुत कुछ उसको समझाय। पूरा दिर तक मतलब समझाय। समझाने घृटा क्या हुआ हुआ? को त्याग दिया और किसका सिस्य बन गया मातना बुज का समझे इनके बातों में इतना पामर था कि इनका सिस्य एक डाकू जो कुछ घंटों पहले एक डाकू था और किसी की भी हत्या कर देता था कुछ घंटों बाद किसका सिस्य बन गया इनका और हिंजा को पूरी तरह से क् इनका बातों में इतना पौर था बात आसा बातें कुपड हो जाते परह। का सबसे बड़ा जो केंद्र था वो केंद्र कहां बना ये मगद बना ध्यान रखिएगा सबसे बड़ा केंद्र कहां बना मगद बना उसके बाद इनका एक प्रिया सिस्य था जिसका नाम था आनन्द ध्यान रखिएगा एक प्रिया सिस्य प्रिया सिस्य था जिसका नाम था आ अनन्द था अब देखिए महिलाओं को पहले बहुत संग में परवेश के अनुमती नहीं थी पुरुसमी बहुत संग में परवेश करते सकते थे इनके अनुवाई बन सकते थे हां इनकी बातों को सुनना है कोई भी इनको बातों को सुन सकता अपने जीवन में लागू कर सकता लेकिन इनके सिस से नहीं बन सकता लेकिन आनंद के कहनेपर आनंद ने कहा कि नहींमाराज महीलाओं को भी साम reads कीजिए कोई दिकत नहीं है तो ये पहले तो नाग बोले फिर भी पोले कि ठीक है सामिल कर लो लेकिन बहुत धर्म जादा दिन अब चल नहीं पाएगा जब यह तुम कह रहे हो ना तो यह बहुत जो धर्म है वह जादा दिन चल नहीं पाएगा फिर भी इनोंने काने के बाद महिलाओं को परवेस करने मत दे दी आप उसके बाद के वह सबसे पहली महिला जो थी वह इनके धर्म में इनके बहुत धर्म में परवेस किस ने किया इनकी मोसी गौतमी थी यह मोसी कौन थी गौतमी गौतमी जो पहली महिला थी जिनोंने बहुत बहुट संग में पर्वेश करने के बाद यह क्या होता था देख है एक उपासक होते थे कि इनके बातों को मानना ऑर अपने जीवन में उस बातों को लागू करना और अपने जीवन जैसे जी रहे हैं वैसे जीते रहें मतलब गिरिहस्त जीवन जीते रहें उसमें कोई दिकत नहीं आप अपना काम करते रहें सब कुछ करते रहें बस इन जो बात बता हैं इन बातों को अपने जीवन में लागू करना दूसरे कौन होते हैं यानि के सीगस्य में दोट्राके लोग होते फसे में दो तरह में कौन कोण एक तो होते है है न कि शुक होते तो देखक शुक्राइबаковान extraordinarily कौन जची द्धिकत नहीं लेकिन विक्चूस में भरते थे, इनके सांथी रहते थे, लेकिन बग्चूस करते थे, इनके धर्म परवेस्ट । और इनक céu करते की बात में बहुक्त जादा ऐसे Undert। इनकी बातों को लिखा जाता था अभी वि कोई भी महान बेखती या कोई बी जो बड़े लोग है वो कोई भी बाते बोलते है तो उनको कंहाया जीए तो क्या किया ईया Luther got बाद में ही इन ही के उपदेशों को बहुत धर्म के अलग-अलग पुस्तकों में राचना किया गया जैसे यहाँ पर बात करें मिलिंद्पन हो गया या और भी सूथपिटक हो गया अभिधाम पिटक हो गया इनकी बतोग उपदेशों को इनके बहुत संक नियमों को सब उसी में लिखा गया मानलेजें इनके जाने के बाद क्या किया गया उनिको लागो किया गया अब इनकी बात करें यह बहुत जगा पर और यह काफी ब्रीध हो चुके थे और शीयिति शारसो थीरासी इसा पुर्म्होल मैं हुए जो शारसो थीरासी इसा पुर्म में हो गया और 2 मियुतु होने के बाद जो बहुत संग थे उनको चलाने के लिए कुछ नियम कानुब मैं अब देखिए यह जब तक थे तो सब कुछ बताते हैं कि आएसे करो लेकिन अब तो बहुत धर्म के पुरोपर नियाम बनाना पड़ेगा कि एक सही तरीका सा नियाम होना चाहिए बहुत धर्म कैसे चलेगा क्या चलेगा तो इनके मिरित्यों के बाद ही बहुत संगीति करवा संहीति बाद में आंगे पढ़ेंगे लेकिन सबसे पहले इनके कुछ बातों को कुछ राधू को थोड़ा सा शुमझ लेते हैं बिचारओ को समझेने लगें जा हम्राती शॉरी धर्म और शॉंग कैने टिरियां वर्टेर्श बती धान और मिन एम सक्राषड द्यांद जक्त आरे सॉत यहां पर यहां पर तें यहां पर आरे सॉत थे कि आरे सॉत थे धियान रखियेगा क्या क्या थे पहला था दुख दुख के कारण तीसरा क्या था दुख का अंत और चौथा क्या था दुख के अंत का मार्ग अंत का मार्ग अब समझे जोन मիमते हैं इनके 4 यार्य सत्त प्रढय आय बताते हैं फट्वेयकर दुख प्रत्व केशान कयों वो बसे पें हमकेनि में दूख अनी के कोई ृग अगया बहुत तरह की मोगा दोच आता है और यह जो दुख है वह हमारे जीवन में पूरा हमारा जीवन ही पूरा दुखों से भारा हुआ है जितने भी प्राणियों ने यहां पर जर्ती पर जन्म लिया है उनके जीवन जो है उनके जीवन दुखों से क्या होता है भारा राता है चारो तरफ दुख से क्या राता है भ दुख का कारण हमारी एक्षाएं होती है अधिकतर जो दुख होते हैं वह हमारी एक्षाओं कारण होते हैं अब कैसे दुख एक्षाओं कारण होते हैं बहुत सारे जो दुख है दूसरे से उमीद कर लेते हैं कि सामने वाला ऐसा करेगा या हमें ऐसा देगा कूछ या ऐसा उमीद पूरा नहीं हो पाता है, हम उमीद रखते हैं कि यह हो जाएगा वैसे हो जाएगे लेकिन वैसा होता नहीं है, जब नहीं होता है तो हमें क्या होता है, दुख होता है, तो यह चाहिए है हमारे दुखों का कारण है, उसके बाद, दुखों का अंत क्या है, दुखों का अंत आप चाहिए न दुखों का अंत क्या है हमारी ख्याओं का त्याग ही हमें दुखों के अंत तक लेकर जाएगा और अपने जीवन में बहुत सारी जो गलत चीजे उनको त्याग ना पड़ेगा और सही चीजों का अपने जीवन में अपनाना पड़ेगा दुख का अंत का मार्ग क्या है यही मार्ग है कि जो इख्षाए हैं उनको त्याग कि यह दुख का अंत अपने आप हो जाएगा इतने चार आरे साथ फिर अश्टांगी मार्गी नो ने दिया और यह बहुत कुछ इनको उपदेश रहे अब इनके थोड़ा सा बहुत संग के थोड़ा सा नियम बहुत संग के नियम बहुत संग के नियम ही है तो आपको नियम में परवेस करने के या नियम में परवेस नहीं किया है तो साथ अहीं सा यह सब तो अपना नहीं है और कोई भी इनके धर में परवेस कर सकता था कर सकता था को इस पर आप यह ज्याती या वर्ण का कोई भी मतलब को छी नहीं लगा हूए था कि आप इस जाती से थो वह परेस्टकरेंगिह इस वईसने तो परवेक्ष करेंगे he कोई भी बहकति इनके धर्म में परवेस्ट कर सकता था इनके धर्म की कुछ नियम बनाया गयessa और जिसमें कोई भी बहुत भी चुक्या कोई भी कुछ गल्ति करता था… तो उनको कैसे सजा देना है। इसके भी प्रावधान होता है। उसके लिए एक समीति होती थी। समीति, ध्यान रखियेगा। समीति इसका नेलनाय करती थी कि सामने वाले को क्या सजा देना है। क्योंकि जब लोग किसी धर्म में परवयस्थ करें तो गल्तिया भी करेंगे अब बढ़ी बढ़ी गल्तिया भी कर सकते हैं तो उनकी सजा कैसे होगा या उनको कैसे निकाला जाएगा बहुत संघ से उसके नियम क्या होगे कौन सी बढ़ीете को और इनका नियम था कि जो भी बहुत विक्चुक होते थे वो तो मांग कर खाना खाते थे और उतना ही आपको मांगना है जितना कि आप खा सकें यह नहीं खाना इतना है मांग इतना लिए और फेक दिये तो नहीं आसा नहीं है अनाज का दूरूपयोग नहीं करना है और सारे बहुत विक्चुक है अपना काम स्वायम करते थे जो भी काम करना होता था अपना सारा काम क्या करना होता था स्वायम ही करना होता तो हमें लगता है समझ में आ गया होग झाल